बुरे बनोगे तभी सफल बनोगे। लाख बुरे हैं हम, पर तुम तो अपनी अच्छाई दिखाओ। हम बुरे नहीं थे, अब तुम याद करो, तुमने हर बार हमें सिर्फ बुरे वक्त में ही याद किया है। आज तो मैं इसलिए बुरा बन गया हूँ क्योंकि तुम्हारा बुरा वक्त बीत गया है और अच्छा वक्त आ गया है। चांद उगता गया और सूरज ढलता गया। मैं ज़्यादा अच्छा बनने की कोशिश में सबकी नज़र में बुरा बनता गया। वक्त बुरा है साहब, मैं बुरा नहीं। और अगर मैं बुरा हूँ तो फिर कोई भी चीज़ अच्छी नहीं। जब जब अच्छाई की खोज में निकला, दुनिया ने मुझे बुरा कह के पुकारा, और जब जब लोगों के बुरे वक्त में साथ दिया तो लोगों ने मुझे अच्छा कह के पुकारा। आज का यह स्पीच बहुत ही ज़रूरी टॉपिक पर है। अगर आपने इसे पूरी अच्छी तरह से समझ लिया तो इसी वक्त से आपकी ज़िंदगी की आधी से ज़्यादा समस्या ख़त्म हो जाएगी और ज़िंदगी पटरी पे दौड़ने लगेगी और ज़िंदगी में अच्छे फैसले लेने सीख जाओगे। बचपन में एक बार मेरे पिताजी ने मुझसे कहा कि जा बकरी चराने के लिए एक लकड़ी खेत से लेके आ। मैं कुल्हाड़ी लेकर खेत में गया और पहला कुल्हाड़ी एक बहुत ही सीधे साधे पेड़ पर पड़ा। उस पेड़ पर कोई कांटे नहीं थे और उसको काटना बहुत ही आसान था। उसी के बगल में एक दूसरा बबूल का पेड़ था जो पूरा कांटों से भरा था। मैंने उस पेड़ के तो पास में भी जाने की नहीं सोची, आखिर मैं अपने हाथों में कांटे क्यों चुभाऊं। अब इंसानों के साथ में बिल्कुल ऐसा ही होता है। जो इंसान टेढ़ा होता है ना, उसको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं किया जाता है, उसको ज़्यादा तंग नहीं किया जाता है। आमतौर पर उसकी बातें मान ली जाती हैं। जो वैसा बोल रहा है वैसा करने में मैं किसी को हर्ट तो नहीं कर रहा हूँ या मेरी इज्जत की तो वाट नहीं लग रही। जब भी हाँ और ना बोलने का समय हो तो हर पहलू को ठीक से चेक कर लो। कई बार हम थोड़े से फ़ायदे के लालच में सीधा बनकर अगले बंदे की बात मान लेते हैं, पर ये नहीं देखते कि उस थोड़े से फ़ायदे के लिए बाद में बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। कई बार अच्छा दिखने के चक्कर में या अपना रिश्ता बचाने के कारण में भी गलत को सही बताने लगते हैं और अच्छा बन जाते हैं, पर ये नहीं देखते कि जो इंसान हमारे साथ ऐसा कर रहा है ना या ऐसा बोल रहा है ना, वो किसी और को भी जाकर बोलता होगा। इसीलिए कहता हूँ कि सही है तो उसको सही बोलो, अगर चीज़ गलत है तो उसको गलत बोलो, फिर चाहे लोग बुरा बोलें, टेढ़ा बोलें या कुछ भी बोलें।
लास्ट में बस एक ही बात बोलना चाहता हूँ, कहते हैं कि अच्छों को दूसरों में अच्छाइयाँ और बुरों को दूसरों में बुराइयाँ ही नज़र आती हैं। इसलिए अगर तुमको कोई बुरा बोले, टेढ़ा बोले, तो उसकी बातों को बल्कि खुद के ऊपर ध्यान देना कि क्या तुम सच में बुरे हो। किसी को माफ़ करके अच्छा बन जाओ, लेकिन किसी का स्वार्थ पूरा करने के लिए बेवकूफ़ मत बनो। चाहे दूसरों की नज़र में अच्छे बनो या बुरे, बस ऐसे बनो कि तुम्हारे जैसा कोई ना बन पाए। अगर अच्छा बनो तो बेवजह बनना, कोई वजह से तो हर कोई अच्छा बन जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।